हलो स्ट्रेंट मैं जी क्या शूँ और आज हम दो फामूला एन फंसन इन एमस एक्सल के इस क्लास में जानने वाले सम कॉमन फंसंस के बारे में अगर आप क्लास सेवंथ में तो आपको कुछ फंसंस यूज करनी आनी चाहिए एक्सल की ऊपर तो चलिए हम बिना दरी के अपने अपक्री आपक्र करें तो चलिए हम अगे बढ़ते हैं अपने कलास को कंटिन्यू करते हैं कि हम सब पहले बात करते हैं सम्- Finnish functions की तो हम लोग आज क्या करेंगे सबसे पहले बाइस बाइस सारे functions को पढ़ लेंगे और फिर हम सबसे आखिर में इसे प्रैक्टिकल करके देखेंगे तो हमाँ सबसे पहला common function कौन सा है sum हम लोग use करते हैं sum को अपने daily life में excel के अंदर भी हम इसे daily life में use कर सकते हैं the sum functions add number as argument जो भी हम number उसे देते हैं वो as the argument यूज करता है sum करने के लिए sum functions का यह काम होता है जो भी उसे argument के तौर पर देंगे वो उसे add करेगा you can also add number like 25 आप चाहो तो कोई number जैसे कि आप कोई numbers add करना चाहते हो 25 55 जो भी numbers आप add करना चाहते हो to the range of sales so sale के range है तो आप उसे भी यहाँ पर add कर सकते हो यह बहुत आसान है मैं आपको सब कुछ करके दिखलाऊंगा फिर हम बात करते है product की तो product functions की उसके जाता है अगर आप एक argument को multiply करना चाहते हो तो आप इस वक्त प्रोड़क्ट का यूज करोगे you can also multiply the value of the sale with any given number आप कोई भी given number आप चाहते हो कि आप इसके साथ करना चाहते हो किसी भी sale को तो आप वह भी आपकर सकते हो तो मैं यह भी आपको करके दिखलाऊंगा फिर हम लोग बात करते average की the function is used to calculate the average of the given value यहाँ पर देखिए यूज के बाद मैंने तील यहाँ मिस्टाइप हुआ है यहाँ पर टू होगा तो average के यूज की जाते हैं अगर हम को average value को find करना चाहते हैं तो फिर average का use करते हैं यह same line repeat हो रहा है फिर उसके बाद max और minimum max और minimum का भी एक यहाँ पर concept है जिसके बारे में मैं ज्यादा यहाँ पर बात नहीं किया मैं क्या करूंगा मैं आपको सीधा करके दिखला दूंगा उसके बाद हम लोग के सामने एक और option क्या होता है now का तो हम लोग नाव का use क्यों करते हैं इस function is displayed of current date and time अगर हम अपने अब हम बिना दिरी के उप में Excel के ऊपर चलेंगे और यह सब कुछ जो भी हमने यहाँ पढ़ा है उसे हम लोग पैक्टिकल करके देखेंगे तो यह अभी हम आचुके Excel के ऊपर यह आपको यह सीट तो यादी होगा यह मैंने mark sheet बनाया था तो मैं total करना है तो total करने के लिए इसे क्लिक करेंगे और अब हम range को चुनेंगे तो मैंने range चुना bracket बंद और enter यह हमारा sum हो गया यह तो मैंने बहुत बार करके आपको दिखलाया है पर अगर मुझे जरूरत पड़े यहाँ पर एक number को add करने की तो मैं क्या करूंगा इसके formula में आउंगा और माल लिए ऐसा ह हुआ हो कि मैंने जो question दिया था उसमें पांच नंबर का गलत था तो अब हम चाहते है कि सब में by default पांच नंबर add होता चला जाए अब मैं बारी बारी से सब में formula में पांच तो add नहीं करना चाहूंगा तो मैं क्या करूंगा 5 लिखूंगा और enter कर दूंगा तो यह फिर से मैं Ctrl Y करता हूं यह 8 हो गया क्यों Ctrl Z करने से मैं एक step पिछे आटा Ctrl Y करने से वही जो step जो मैं पिछे आटा था उसे फिर से मैंने कर दिया तो यहां पर यह 8 हो गया यह इसी तरह से यहां पर आगे हो गया तो यह average के गर हम बात करें तो equal to a r a z average मैं बैकटर मुझे average किसका निकालना है तो इसका यहां तक मैंने बैकटर बंद किया enter यह यह देखिए average find होके आगया तो यह मैंने आपको यह भी करके दिखलाया था तो आपको यह भी आता ही होगा आप हमनों maximum और minimum की बात करतें तो max का क्या काम होता है यह हमारी इस तीन नंबर में द रेंज को स्लेक्ट करते हैं ब्रैकट बंद एंटर 89 हमारा सबसे अधिक कौन सा 89 इसके बाद हम नीचे इसे ड्रैक कर देते हैं तो यह देखिए जितने भी जितने भी तीनों में ज्यादा नंबर जिसमें भी होंगे वह इसे यहां पर डिस्प्ले करें जैसे इसमें 85 जाद कहीं को मिनिममम क्या होता है यह बिलकु吸क होटा है harms का पोजुट मिनिममम होता है वकौल हम देखिए मैंMore नंबर वो इसमें आपको display करेगा तो यह देखिए यह मैंने सबका minimum जो number था वो मैंने यहाँ पर दिखला दिया आपको पर अभी मुझे यहाँ पर दो फंस मैं use नहीं किया पहला product दूसरा now अभी मैं now का use करूँगा माली जी मैंने जो भी करना था काम कर लिया अब मुझे जरूरत है कि इसमें date और time इंसर्ट करूँ मैं क्या करूँगा बापस अपने computer date & time को दिखूँगा उसके मैं manually type करूँगा मुझे इतना करने की भी यहाँ पर जरूरत नहीं है मैं हाँ पर क्या नाव लिखूँगा सब सबसे पहले equal to उसके बाद now और उसके बाद bracket तो जैसे मैंने अंटर किया यहाँ पर देख सकते हैं यह has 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 मुझे दिख लाई दे रहा है क्यों कि यहाँ पर चोटा पड़ रहा है तो मुझे क्या करना होगा इसके space को यहां से बढ़ाना होगा जैसी मैं इसके space को बढ़ात जो time में वो update हो जाएगा तो यह फाइदा है नाओ का तो आज के इस class में इतना ही अब मैं मिलता हूं आपसे के लिए class में तब तक के लिए हैवान इस दे थैंक यू